अगर बहुत ही कम तेल में और घर के जो सिंपल वाले तवे हैं, उसी में अगर मैं चीला बना के आपको मूंग दाल का दिखाऊँ, वो भी शादियों वाला, शादियों वाले से भी काफ़ी टेस्टी अगर बने। और ये देखिए, हाथों से ही इसे आप घुमा घुमा के रोल के जैसे, dosa के जैसे बना सके तो आपको कैसा लगेगा? तो यही recipe आज मैं आपको परफेक्ट नाप के साथ आपको बताने वाली हूँ, वो भी मूंग दाल के बहुत ही टेस्टी चीले की recipe. जी हाँ दोस्तों, इसे बनाया है मैंने बिल्कुल ही अलग तरीके से और इसमें मैंने एक ऐसी चीज़ डाली है जो आपके घर में ही मिल जाएगी, उससे क्या होंगे, चीले बहुत ही क्रिस्पी बनेंगे और बिल्कुल ही लाजवाब बनाएँगे। और इसमें आप क्या कर सकते हैं, आप नाश्ते में भी या खाने में भी और बहुत ही हेल्दी होने के कारण इसे आप कभी भी खा सकते हैं और बच्चे को तो बिल्कुल ही दे सकते हैं आराम से। तो चलिए शुरू करते हैं बहुत ही टेस्टी और बहुत ही यूनिक recipe चीले की, जो काफ़ी टेस्टी होने वाली है। तो इसके लिए सबसे पहले आपको ले लेने हैं कुछ सामान जो घर में ही आपको मिल जाएँगे। अगर नहीं मिल रहे तो कुछ सामान आपको बाहर से भी लाने पड़ेंगे। तो जैसे मैंने लिया है मूंग दाल, ये देखिए मैंने मूंग दाल लिए हैं और इसे अच्छी तरह से भिगो दिए हैं दो से तीन घंटे के लिए। अगर आपके पास टाइम कम है तो गर्म पानी में इसे एक घंटे के लिए आप डाल सकते हैं। और ये देखिए, ये कटोरी से मैंने लगभग डेढ़ कटोरी मूंग दाल लिए हैं। चीले को और भी टेस्टी बनाने के लिए मैंने डाले हैं इसमें हरी मिर्च और पाँच से छः लहसुन की कलियाँ। इससे काफ़ी अच्छा टेस्ट आता है और सभी को दरदरा सा पेस्ट बना लेना है। ये देखिए, पेस्ट को मैंने निकाल लिया है और इस और जिस कटोरी से मैंने दाल लिए थे उसी कटोरी से आधा कटोरी मैंने लिए हैं सूजी और आधा कटोरी लिए हैं बेसन। इसे भी आपको अच्छी तरह से मिक्स कर देना है। इसे और भी टेस्टी बनाने के लिए अगर आपके पास दही है तो आप दही ले सकते हैं। लगभग दो चम्मच के करीब मैंने दही डाला है। अगर है तो आप ले लें, नहीं तो स्किप कर सकते हैं। और ये कुछ मसाले हैं जो चीले के अंदर जाएँगे और ये काफ़ी टेस्टी और चटपटा बनाने वाले हैं इस मसाले को। तो इसके लिए सबसे पहले मैंने रिफाइंड तेल लिया है, एक चम्मच सरसों डाले हैं और अगर फली दाने हैं तो फली डाले डाल दें। और ये देखिए, आपकी मनपसंद की सब्जी आप ले सकते हैं। तो मेरे पास बीन्स थी और मेरे पास प्याज थे। और स्वाद अनुसार आपको नमक लेना है। एक चम्मच धनिया पाउडर लिए है मैंने और एक चम्मच मैंने लिए हैं मिर्ची पाउडर। बहुत कम क्वांटिटी में है। देखिए, छोटे चम्मच जो मसाले में होते हैं मैंने उसी से लिए हैं सारे मसाले। एक चम्मच धनिया पाउडर, एक चम्मच मिर्ची पाउडर और एक चम्मच जीरा पाउडर, यही है मेरी क्वांटिटी। और थोड़े से मैंने लिए हैं हल्दी का पाउडर। और सभी को अच्छी तरह से भून लेने हैं। गैस की फ्लेम आपको कम कर देनी है। मसाले को बिल्कुल भी नहीं जलाएंगे। और अगर आपके पास करी पत्ता है तो उसे डाल दे। और फिर मैंने डाला है इसमें सांभर मसाला, अगर आपके पास है तो डाल दे और नहीं है तो इसे छोड़ भी सकते हैं। और फिर जो आलू थे उसे आलू भी डाल दिए हैं। और ये है इमली। जी हाँ दोस्तों, ये बहुत ही सस्ती चीज़ है। इमली अच्छी तरह से भिगो के उसके पल्प को यूज करना है। उसके जितने भी गूदे हैं आपको ले लेने हैं। इससे ये आलू की जो कंडीशन है वो काफ़ी टेस्टी हो जाएगी और इससे जो ये मसाले तैयार होंगे वो काफ़ी टेस्टी बनेंगे, जो अक्सर हम लोग नहीं डालते हैं इमली को। और ये देखिए अच्छी तरह से सेट हो चुके हैं। अभी इसमें एक चीज़ और भी डालना बाकी है दोस्तों। इसमें पहले मैंने डाला है चीनी को और चीनी को भी अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। ये है वो मेन चीज़ जो घर में अक्सर होते हैं हमारे गेहूँ के आटे। जी हाँ दोस्तों, गेहूँ के आटे अक्सर सभी के घरों में होते हैं। आपको ये गेहूँ के आटे ले लेने हैं एक कटोरी, वही कटोरी से, और इसे अच्छी तरह से पानी डाल के अच्छी तरह से मिक्स करना है।
उसके बाद आपको लास्ट में डालना है नमक। जी हाँ दोस्तों, और अगर आपके पास कॉर्नफ्लावर है तो आप उसे भी ले सकते हैं दो से तीन चम्मच, और नहीं है तो आपके पास चावल के आटे हैं तो उसे भी ले लें, और नहीं और अगर आपके पास चावल के आटे भी नहीं है तो जब दाल भिगोए तो उसमें दो चम्मच आप चावल डाल दें और उसे अच्छी तरह से मिला लें। और फिर मैंने डाला है चुटकी भर खाने का सोडा। आपको चुटकी भर लेना है, इससे क्या होंगे, चीले बहुत ही क्रिस्पी बनते हैं और अच्छी तरह से मिक्स हो चुके हैं और बेटर हमारा तैयार हो चुका है। और लोहे तवे को आपको अच्छी तरह से गर्म करना है और एक कपड़े में थोड़े से तेल लगाने हैं और अच्छी तरह से मिक्स करना है। फिर थोड़े से पानी के छींटे डालने हैं। उसके बाद ये देखिए मैंने बेटर लिया है और इसे अच्छी तरह से एक ही डायरेक्शन में आपको फैलाने हैं। बहुत ही ईजी तरीका है, कोई भी दिक्कत नहीं आएगी और इसे आप ईजीली बना सकते हैं। ये देखिए थोड़े से छूट चुके हैं, कोई बात नहीं, इसे आप अच्छी तरह से सेट कर लें। और ये देखिए गैस की फ्लेम आपको कम कर देनी है और उसे आपको अच्छी तरह से पकाते रहना है। ये देखिए अभी से ही कितना अच्छा कलर आया है, आप देख सकते हैं। और ये कमाल हुआ है चीनी से। जी हाँ दोस्तों, चीनी से इसका काफ़ी अच्छा कलर आता है जो हमारे चीले में अक्सर नहीं आते हैं। और फिर मैंने मसाले को थोड़ा सा लगा दिया है चीले में। और ये देखिए मैं हाथों से ही इसे आप मुड़ के आपको दिखाऊँगी। बहुत ही ईजी तरीका है, कोई भी दिक्कत नहीं आएगी, ना ही आपको करची को बार बार खुरचना पड़ेगा, ना ही नॉन स्टिक की ज़रूरत है। तो ये देखिए चीले की recipe हमारी तैयार हो चुकी है और ऊपर से बिल्कुल ही क्रिस्पी बने हैं। तो एक चीला मैंने आपको बना दिखा दिया है और ये देखिए दूसरे चीला भी मैंने आपको दिखा दिया है। इसी तरह आप सभी चीले को इसी तरह बना ले। आप चलिए इसके लिए चटनी बना लेते हैं, वो भी शॉर्टकट तरीके से, वो भी कभी आपने नहीं खाई होगी। तो इसके लिए मैंने लिए है पाँच से छः लहसुन की कलियाँ, पाँच से छः मिर्ची और फिर आधा आपको नींबू का रस लेना है। और फिर ये देखिए मैंने खीरे को डाला है, आपके पास जो भी है आप उसे ले सकते हैं। खीरे को ले ले, मूली है तो मूली को भी ले ले, ये देखिए मैंने मूली को भी डाला है। और धनिया पत्ती है तो धनिया पत्ती ले ले, अगर पालक है तो पालक भी ले ले, आपके पास जो भी हो आप उसे ले सकते हैं, बस इसकी मात्रा आपको सही रखनी है। उसके बाद आपको लेने हैं स्वाद अनुसार नमक, नमक थोड़े से ज़्यादा ही जाएंगे। और सरसों तेल ले ले, इससे काफ़ी अच्छा फ्लेवर आता है। और जो दही थी, दो दही भी मैंने दो चम्मच लगभग डाल दी है और इसे अच्छी तरह से मैंने पीस लिया है। ये देखिए बहुत ही टेस्टी चटनी बन के तैयार हो चुकी है। तो इसे आप गर्मा गर्म चीले के साथ सर्व करें।